नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका वीडियो गुरु के इस सेशन में। और आज हम यहाँ पर जियोग्राफी के रिवर सिस्टम को डिस्कस करेंगे। और ये रिवर सिस्टम जैसा कि सारे लोग जानते हैं कि बिल्कुल भारत एक नदियों का देश कहा जाता है। इंडिया को क्या कहा जाता है? एक नदियों का देश है। ऐसा माना जाता है कि पूरे भारत में लगभग 4000 से भी ज्यादा नदियाँ मानी गई हैं, यानी कि मोर देन 4000 रिवर्स इंडिया में मानी गई हैं। इस रिवर सिस्टम को कैसे डिवीजन किया गया जियोग्राफिकल, तो बिल्कुल इसका जो जियोग्राफिकल डिवीजन किया गया है वो बेसिकली ड्रेनेज सिस्टम के हिसाब से किया गया है। ये जो ड्रेनेज सिस्टम है इसके अकॉर्डिंग इसका डिवीजन किया गया है। और ड्रेनेज सिस्टम के अकॉर्डिंग रिवर्स को दो टाइप से डिवाइड किया गया है। पहला बता दिया गया हिमालयन रिवर्स और दूसरा कहा गया है पेनिनसुलर रिवर्स। तो यहाँ पर आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो हिमालयन रिवर के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। और हिमालयन रिवर में भी आप देख सकते हैं यहाँ पर कि Himalayan rivers are divided into three parts. यहाँ पर भी ये तीन पार्ट्स में डिवाइड हैं। The first is Indus river system and second is Ganga river system and third is Brahmaputra river system. तो हम इस क्लास में जो पढ़ेंगे वो आपका डिस्कस करेंगे इंडस रिवर सिस्टम, यानी कि हिमालयन रिवर सिस्टम क्या, यानी कि हिमालय का। अभी आपने देखा कि 4000 नदियाँ हैं, उनको ड्रेनेज सिस्टम के अकॉर्डिंग दो टाइप से डिवाइड कर दिया गया। The first is Himalayan river and the second is peninsular river, यानी कि प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ हो गई, एक हिमालय की नदियाँ हो गई। अब इस हिमालयन रिवर को भी थ्री पार्ट्स में हमने डिवाइड किया है। The first is Indus river system, second is Ganga river system and third is Brahmaputra river system. तो इस क्लास में हम बात करेंगे इंडस रिवर सिस्टम के बारे में, हम लोग बात करेंगे। क्लियर है यहाँ तक? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर मैप के माध्यम से समझ सकते हैं कि हमने इंडस रिवर सिस्टम का एक मैप है। अब ऑब्वियसली इंडस रिवर सिस्टम का है तो नीचे का तो भाग होगा ही नहीं, जो ऊपर का जो एरिया आपको दिख रहा है बस यही आपका पूरा इंडस रिवर सिस्टम को कवर करेगा। अब इंडस रिवर सिस्टम क्यों कहा जाता है? बेसिकली यहां पर एक अभी टर्म आएगा जिसको हम लोग बोलते हैं पंचनद। याद रखिएगा, ये पंचनद जो वर्ड आएगा ये पाँच नदियों का समूह है, तो ये भी पार्ट है आपका इंडस रिवर सिस्टम का। यहां पर आप देख सकते हैं कि ये आपकी इंडस रिवर दिख रही है, कौन सी नदी है? इंडस रिवर है। फिर उसके बाद में झेलम है, फिर उसके बाद में चेनाब है, फिर रावी है, फिर व्यास है, और एक नदी और आती है जिसको हम लोग बोलते हैं सतलज। ठीक, ये आपको दिख रही है सतलज। क्लियर है इतनी बात यहाँ तक? अब इसको अगर इजीली याद करना हो तो आप याद कर सकते हैं J C R B S, Jhelum, Chenab, Ravi, Beas और सतलज। ठीक है, ये आपकी पूरी की पूरी नदियाँ हो जाएँगी इंडस रिवर सिस्टम का। इसके अलावा अगर एरिया वाइज बात करते हैं तो आप देख सकते हैं जम्मू एंड कश्मीर यानी कि जे एंड के इसका मेन एरिया है। उसके बाद में अगर बात करेंगे पंजाब का भी एरिया है, देख सकते हैं आप, ठीक है ना। तो ये कुछ एरियाज में ये पूरा का पूरा इंडस रिवर सिस्टम यानी कि अपवाह तंत्र के हिसाब से, ड्रेनेज सिस्टम के हिसाब से ये पूरा का पूरा इंडस रिवर सिस्टम का एक एरिया बनता है। चलिए, ये तो मैप के हिसाब से बातचीत हो गई। अब हम आगे अपने पार्ट करते हैं, सीधे इंडस रिवर सिस्टम पर आते हैं और इसमें पहली नदी हम लोग पढ़ते हैं इंडस रिवर। तो देखिए यहाँ पर हमने लिखा हुआ है इंडस रिवर सिस्टम। बेसिकली ये जो डिटेल है ये पूरी इंडस रिवर के बारे में दी गई है। अगर हम बात करते हैं tributaries of the Indus river, एक क्वेश्चन यहाँ से आता है कि सिंधु की नदियाँ, सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सियोक लिखा हुआ है, यह भी क्वेश्चन पूछा गया है। दूसरा गिलगित है, यह भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। फिर जास्कर, जास्कर देखिए हम बता चुके हैं आपको, जब हमने हिमालय पढ़ाया था तो वहाँ पर हमने बताया था आपको काराकोरम बताया था, लद्दाख बताया था और वहाँ पर जास्कर भी हमने आपको बताया था। ठीक, तो ये वही जास्कर है जो पूरा एक माउंटेन रेंज के फॉर्म में भी है, तो ये भी इसकी एक सहायक नदी के रूप में जानी जाती है। फिर है हुंजा, कौन सी नदी है? हुंजा है। फिर नेक्स्ट है आपकी नुब्रा। इनके सारे ट्रिब्यूटरीज के नाम आपको पता होने चाहिए, एग्जाम में ये पूछा जाता है आपका। नुब्रा की बात हो गई। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक और नदी लिखी हुई है सिगार। कौन सी नदी है? सिगार। सिगार के बाद में है, आप देख सकते हैं सिगार हो गई, सिगार के बाद में गैस्टिंग है, गैस्टिंग के बाद में ड्रास है। और ये ड्रास और सारी नदियाँ ये कहाँ पर हैं आखिरकार, अगर हम बात करेंगे तो एक पहाड़ी वहाँ पर दिखती है, उस पहाड़ी का नाम है एटॉक। कौन सी पहाड़ी है? एटॉक रेंज के पास में। क्लियर है? एटॉक रेंज के पास में दाहिने किनारे पर यानी कि राइट साइड से जो नदियाँ आ रही हैं, काबुल हो गई, कुर्रम हो गई, तोची हो गई, गोमल हो गई, ये सारी की सारी नदियाँ हो गई, बिवोबा हो गई, संगर आकर के ये सभी नदियाँ इसमें मिल जाती हैं। तो अगर कभी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए ट्रिब्यूटरीज से, तो आप कह सकते हैं the tributaries of Indus are Shyok, Gilgit, Zanskar, Hunza, Nubra, सिंगार, गैस्ट्री, गैस्ट्रिंग, ड्रास और ये सब near hills of Attock receives Kabul, Kurram, Toch, Gomal, Biboa and Sangar on the right bank. Clear है ना? तो ये सारी की सारी अगर राइट बैंक से पूछी जाए तब भी हमने लिख दिया है आप लोगों के लिए। तो ये ओवरऑल इसकी इंडस रिवर की सारी की सारी ट्रिब्यूटरीज यानी कि सब इसकी सहायक नदियाँ हो गई। आगे बढ़ते हैं हम लोग और आगे आप देख सकते हैं इंडस रिवर के बारे में कुछ और points. Indus river moves between Zanskar and Ladakh. अब देखिए मैप में हम फिर से आएँगे। अब यहाँ पर बात की गई है जास्कर यानी कि ये काराकोरम हो गया, ठीक, फिर लद्दाख, फिर जास्कर, ठीक है ना, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, इसके और इसके बीच में यह नदी है इंडस। क्लियर होना चाहिए, यानी कि कभी भी अगर आपसे इंडस रिवर पूछी जाए तो आप कह सकते हैं सिंधु नदी जास्कर और लद्दाख श्रृंखला से होते हुए लद्दाख और बाल्टिस्तान से गुजरती है। कहां से कहेंगे? The Indus river moves between Zanskar and Ladakh range, passes through Ladakh and Baltistan. Clear है ना? तो ये एक क्वेश्चन आपका बन सकता है। दूसरा पॉइंट हम इसको देखते हैं, अगर यह पूछा जाए कि ये कहां से गुजरते हुए और कहां पर पहुंचती है, तो सीधे सीधे आप बता सकते हैं इट कट्स लद्दाख रेंज, यानी कि लद्दाख रेंज को ये पूरा का पूरा काटते हुए जम्मू एंड कश्मीर में कहां पर पहुंचती है, ये गिलगित के पास। कहां पर पहुंचेगी? गिलगित के पास में पहुंच करके एक वैली का निर्माण करती है। और वैली का निर्माण करने के बाद में अगर कुर्दिस्तान क्षेत्र के पास पूछा जाए, अगर पूछा जाए यह पाकिस्तान में कहां पर प्रवेश करती है, तो Pakistan near Chillar of the Kurdistan. समझ में आ गई बात? अब देखिए निकली कहां से और कहां पर पाकिस्तान में प्रवेश किया, तो दो क्वेश्चन यहां से मिल सकते हैं। आप सीधे सीधे कह सकते हैं Indus river moves between Zanskar and Ladakh ranges, ठीक है। अब अगर क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि कहां पर पाकिस्तान में प्रवेश करती है, तो सीधे सीधे आप कह सकते हैं जो कुर्दिस्तान का सेक्टर है वहां पर चिलार के पास, एक कोई प्लेस का नाम है चिलार के पास, वहां पर यह पाकिस्तान में प्रवेश करती है। क्लियर है ना ये बात? तो यानी कि यहां से एक क्वेश्चन आपको मिल सकता है, बिल्कुल जहां जहां से ये नदी निकलती है जहां जहां पर ये घूम करके जा रही है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अब इंडस रिवर का नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। अब वो मीठन कोट, देखिए ये मीठन कोट की बात आ गई। अब ये मीठन कोट की बात आई है तो मीठन कोट बिल्कुल एक प्लेस का नाम है, समझेंगे। मीठन कोट के पास में इससे पंजाब की पांच नदियां, देखिए ये बात आई है पंचनद जो हमने बात की थी। मीठन कोट एक एरिया, एक जगह का नाम है। Mithankot is a place, ठीक है? यहाँ पर पंजाब की फाइव रिवर्स इससे मिलती हैं, यानी कि five rivers join at Mithankot, ठीक है ना? किससे? इंडस रिवर से। क्लियर? कौन कौन सी? देख लेते हैं। Sutlej river, Beas river, Ravi river, Chenab river and Jhelum river. और ये सब नदियाँ किस नाम से जानी जाती हैं? ये सारी की सारी नदियाँ जानी जाती हैं पंचनद के नाम से। तो पंचनद में कितनी नदियाँ हो गई? पाँच। नाम आप याद रखेंगे, सतलज, ब्यास, रावी, चेनाब और झेलम, ये सब पंचनद की नदियाँ कहलाती हैं। और फिर ये अरेबियन सी में कहाँ पर गिर जाती है, यानी कि समझ सकते हैं कि अरेबियन सी में ये गिरने वाली एक नदी है, तो आप कह सकते हैं एंड झेलम के बाद में, यानी कि रावी, ब्यास, सतलज, रावी हो गया, सतलज हो गया, ब्यास हो गया, झेलम हो गया, अगर discharge into the Arabian Sea east of Karachi, यानी कि कराची के पूर्व में ये अरेबियन सागर में जाकर के गिर जाती है। तो ये आपका इंडस रिवर से बहुत सारे क्वेश्चंस मिल सकते हैं, पंचनद से निश्चित रूप से क्वेश्चन मिलेगा। अब जल्दी से हम देख लेते हैं, यहाँ पर पंचनद का एक पिक्चर आप लोगों के सामने आ गया, देख सकते हैं यहाँ पर आप लोग कि इस तरीके से ये नदियाँ दी गई हैं। ये इंडस का पूरा एरिया हो गया और ये इस तरीके से सतलज, चेनाब, झेलम, ये पूरी की पूरी नदियाँ चली गई हैं। पंचनद का एक पिक्चर है जिसको आप लोग समझ सकते हो। को ये पाकिस्तान वाला एरिया है, अगर इंडस से है तो हम ये समझ सकते हैं क्या ये सारी नदियाँ पाकिस्तान में जाती हैं या कोई इनमें से एक नदी है जो पाकिस्तान में नहीं जाती है। तो अभी से मैं बता दे रहा हूं, ब्यास एकमात्र ऐसी नदी है जो पूरी तरीके से भारत में प्रवाहित होती है। समझ लेंगे ये बात, इनमें से ब्यास एकमात्र ऐसी नदी है जो पूरी तरीके से भारत में प्रवाहित होती है। क्लियर है ना यहां तक बात? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और आगे देखते हैं यहां पर हिमालयन रिवर सिस्टम में इंडस रिवर का कुछ और पार्ट देखते हैं। In India Indus only flows through at Leh district. किस डिस्ट्रिक्ट में? लेह डिस्ट्रिक्ट में, जो कि जम्मू कश्मीर में है, यानी कि भारत में सिंधु केवल लेह जिले के मध्य से बहती है, यानी कि इससे नीचे सिंधु नहीं आती है। ये आप बात समझ लीजिए, बहुत हाइट पे जो एरिया है लेह लद्दाख वाला, वो भी लेह एक जिले का नाम है, लद्दाख जो सेक्टर है जम्मू कश्मीर राज्य में पड़ता है, वहीं के केवल जो मिडिल एरिया है वहीं तक ये नदी प्रवाहित होती है। इट्स टोटल स्ट्रेंथ अगर बात करते हैं इसकी कुल लंबाई की, तो 2880 किलोमीटर, 2880 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई है। But in India its length, अगर भारत में इसकी लंबाई की बात करते हैं तो भारत में केवल ट्रिपल वन फोर यानी कि 1114 किलोमीटर ये भारत में है। लेकिन भारत में इसकी लंबाई कम है, अगर ओवरऑल पूछा जाएगा तो आप कह सकते हैं 2880 यानी कि 2880 किलोमीटर पूरी इसकी लंबाई मानी जाती है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग झेलम रिवर पर आ गए। इंडस की बात हो गई हमारी, तो इंडस से आपने देखा थी कहाँ से निकल रही है, कहाँ पर गिर रही है, कितनी उसकी लंबाई है और किन किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच से होकर के ये नदी प्रवाहित होती है और भारत में किस क्षेत्र में प्रवाहित हो रही है। तो और ये मीठनकोट एक जगह का नाम आया जहां पर पांचों नदियां पंचनद यहां पर बनता है। तो ये सारे के सारे पंचनद नदियों के नाम भी आप लोगों को याद रखें, क्लियर होना चाहिए यहां तक। आगे बढ़ते हैं, अब झेलम की बात करेंगे। अगर झेलम की बात करते हैं तो झेलम में अगर हम इसकी ट्रिब्यूटरीज की बात करते हैं, एक सहायक नदी अगर पूछा जाएगा तो सीधा सीधा कहेंगे यह सिंधु नदी की एक सहायक नदी, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा झेलम किसकी सहायक है, किसकी ट्रिब्यूटरी है, तो आपका सीधे आंसर होगा इंडस की एक ट्रिब्यूटरी है। इसकी टोटल अगर लेंथ की बात करेंगे, लंबाई की, तो आप कह सकते हैं 725 किलोमीटर यानी कि 725 किलोमीटर इसकी टोटल लंबाई है। अगर माइल में पूछा जाए, मील में, तो आप कह सकते हैं 450 माइल इसकी टोटल लंबाई है। आगे बढ़ते हैं हम लोग और नेक्स्ट फिर पॉइंट्स हम देखते हैं <clears throat> झेलम रिवर्स के। झेलम रिवर का आप देख सकते हैं कि ये जो नदी है ये कहां से आखिरकार निकल रही है। अगर रिवर की बात करते हैं, originate from the Verinag spring situated at the foot of the Pir Panjal in the south eastern part of the valley of Kashmir. यानी कि आपको सीधे सीधे दिख रहा है कि वेरीनाग का जो सेक्टर है वहां से ये नदी निकलती है। बहुत सी जगह इसका वर्णन मिलता है कि ये शेषनाग स्पेशल जो रिवर है वहां से भी कई किताबों में इसके बारे में लिखा हुआ है, लेकिन ऑथेंटिक जो सोर्स है वो आपका यही है कि the river Jhelum originate from the Verinag spring situated at the foot of the Pir Panjal in the south eastern part of the valley of Kashmir. Clear होना चाहिए यहां तक ये सारे पॉइंट्स झेलम रिवर के। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। झेलम रिवर का एक और महत्वपूर्ण पॉइंट है जिसमें आप लोग देख सकते हैं, अगर पूछा जाए कि इसके बाद ये जो झेलम नदी है ये कहां पर चेनाब में शामिल होती है, समझ रहे हैं ना। अब ये झेलम किसमें मिली? चेनाब में। अभी आपने देखा कि जो झेलम नदी थी जो हमने बात की, वो अभी हमने देखा कि इंडस का ट्रिब्यूटरी हो गई। अब ये झेलम जो है ये किसमें मिल रही है? चेनाब में शामिल हो रही है। यानी कि झेलम ज्वाइंस चेनाब रिवर, तो ये कहां पर? पाकिस्तान के झांग में।
ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट आपका हो सकता है। पाकिस्तान के झांग नामक स्थान पर ये इसको ज्वाइन कर रही है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। अब यहाँ पर देख सकते हैं इसकी लेक्स की कुछ हम बात करते हैं। लेक्स की बात करते हैं झेलम रिवर की, तो आप देख सकते हैं वुलर लेक बहुत महत्वपूर्ण है, जम्मू एंड कश्मीर का है सब। डल लेक, मानसबल लेक, एक और आप देख सकते हैं नीचे दी हुई है गंगाबल लेक, निगिन लेक, ठीक, और अंकर लेक। ये सारी की सारी लेक्स इसी का पार्ट मानी जाती हैं। अगर डैम्स की बात करते हैं तो डैम्स में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे डैम्स हैं इस नदी पर, जिसमें हम लोग देखते हैं मंगला डैम, उरी डैम, ये भी आपका इसका पार्ट है। फिर किशन गंगा डैम, ये भी एक बहुत अच्छा इसका पार्ट है। फिर आप देख सकते हैं, एक और मैं बताए दे रहा हूं, अगर कभी पूछा जाए तो आप कह सकते हैं तुलबुल प्रोजेक्ट। ये सब के सब किसका पार्ट हो जाएंगे? झेलम का पार्ट हो जाएंगे। क्लियर है यहां तक? लेक्स भी देख ली हमने और इसके डैम्स के बारे में भी हमने जानकारी प्राप्त कर ली। आगे बढ़ते हैं फटाफट हम लोग और नेक्स्ट देखते हैं चेनाब रिवर। कौन सी रिवर है? चेनाब रिवर। चेनाब रिवर अभी हमने आपको बताया था झेलम ने किसको ज्वाइन किया? चेनाब को ज्वाइन किया। अब चेनाब नदी कहां कहां पर है? <clears throat> फ्लोज इंडिया एंड पाकिस्तान। कहां पर? India and Pakistan, and is one of the five major rivers of Pakistan Punjab region. ठीक है, किस रीजन की? पांच नदियों में से एक प्रमुख नदी है ये पंचनद का जो हमने बताई, ये उसकी एक प्रमुख नदी है। भारत और पाकिस्तान दोनों में ये नदी प्रवाहित होती है। सोर्स अगर इसकी बात करते हैं कहां से निकलती है, बड़ा लाचला, ये बड़ा लाचा दो दर्रा है, कहां पर है? ये हिमाचल प्रदेश में है, यहां से ये नदी निकलती है। तो याद रखिएगा दो क्वेश्चन आपके बन सकते हैं। अगर कभी ये पूछा जाए कि बड़ा लाचाला दर्रा कहां पर है तो आप सीधे सीधे कहेंगे हिमाचल में है। अगर कभी पूछा जाए कि कहां से निकलती है तो आप कहेंगे बड़ा लाचा पास से निकलती है। टोटल लेंथ की बात करेंगे तो 960 किलोमीटर इसकी टोटल लेंथ है। माइल में पूछा जाए तो आप बता सकते हैं 597 माइल इसकी टोटल लेंथ माइल में काउंट की गई है। ठीक है, तो ये पूरे बात हो गए आपके चेनाब रिवर के। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग चेनाब रिवर के कुछ और पॉइंट्स देखते हैं।
यहाँ पर आप देख रहे हैं कुछ डैम्स जो चेनाब रवि रिवर पर या नदी पर बने हुए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट सलाल बाँध, बहुत बार पूछा गया सलाल बाँध, तो आपका आंसर क्या होगा? चेनाब नदी पर। बगलीहार बाँध, तब भी आपका आंसर क्या होगा? चेनाब रिवर पर। ठीक, फिर एक और है दुलहस्ती बाँध। जी हाँ, दुलहस्ती, तो ये भी आपका हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट है ये, यानी कि एक जल विद्युत संयंत्र है दुलहस्ती, तो ये भी पूछा जाता है दुलहस्ती परियोजना। तो हमने तीन देखी यहाँ पर, सलाल, बगलीहार और दुलहस्ती, ये तीनों के तीनों किस पर है? चेनाब रिवर पर हैं। तो ये आपके बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग नेक्स्ट रिवर पर हम लोग पहुँचते हैं। The next river is Ravi. कौन सी है? Ravi. It origin near west of Rohtang pass. अब यहाँ पर आ गया इसका कहाँ से ओरिजिन है, तो आप कह सकते हैं रोहतांग पास से इसकी ओरिजिन है, और ये यहाँ से फ्लो करती है through Chambal valley from Kullu hills, यानी कि कह सकते हैं इसका जो उद्गम है वो रोहतांग दर्रे के पश्चिम से होता है और कुल्लू पहाड़ियों से होते हुए चंबल घाटी के मैदान में बहती है। तो अगर इसका जो ओरिजिनेशन पूछा जाए या कहाँ से ओरिजिनेट होती है, तो हम सीधे सीधे कह सकते हैं हिमाचल। क्लियर है ना यहाँ तक बात सारे लोगों को? तो ये पूरा हो गया रोहतांग पास, और कहाँ से होते हुए? कुल्लू पहाड़ियों से होते हुए चंबल के मध्य, वहाँ पर एक बहुत अच्छा हिल स्टेशन भी कह सकते हैं, एक टूरिस्ट प्लेस है जिसको हम लोग कुल्लू मनाली कहते हैं। यहाँ बिल्कुल ये कुल्लू मनाली रोहतांग पास, बहुत सारे पर्यटक वहाँ पर जाते हैं घूमने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम लोग और रावी के कुछ और एस्पेक्ट्स देखते हैं। अगर रावी के बाद में बारे में पूछा जाए कि इसके बाद ये नदी जो है निकल करके कहाँ तक पहुँचती है, तो हम सीधा सीधा कहेंगे साउथ ईस्ट में पीर पंजाल, जी हाँ पीर पंजाल और धौलाधर जो श्रृंखला है, जो माउंटेन रेंज है, उसके बीच से गुजरती हुई, और इसके बाद ये रावी पाकिस्तान में सराई सिंधु में चेनाब से मिल जाती है। यानी कि it is a place. Sarai Sindhu क्या है? एक प्लेस है। तो सीधे सीधे आप कह सकते हैं it then drains area between south eastern Pir Panjal and Dhauladhar ranges. Ravi then joins Chenab in Pakistan at Sarai Sindhu. तो सीधे सीधे आंसर हो जाएगा कि पीर पंजाल और धौलाधर से गुजरते हुए ये रावी में कहाँ पर मिल रही है, तो ये हम देख लेंगे कि ये रावी नदी जो है ये पाकिस्तान में सराई सिंधु नामक स्थान पर किसमें मिल रही है? ये चेनाब नदी में मिल रही है। क्लियर है? सिंधु का आपने देखा अभी, झेलम का देखा, और अब हम लोग रावी का देख रहे हैं। ये जरूर याद रखिएगा कौन सी नदी किसमें जाकर के उसका विलय हो रहा है, किसमें मिल रही है, क्योंकि ये पूछा जाता है कि ट्रिब्यूटरी किसकी कौन सी है। ये यहीं से निकल के आएगा, जिसमें मिलेगी वो उसकी ट्रिब्यूटरी हो जाएगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब रावी नदी की अगर बात की जाए तो रावी नदी सभी पाँच नदियों में, पाँच नदियों का मतलब जो पंचनद की जो रिवर्स हैं उनमें सबसे स्मॉल रिवर है, स्मॉलेस्ट कह सकते हैं। आपसे सीधे सीधे पूछा जाएगा कि which is the smallest river of Panjnad, तो सीधा सीधा आंसर आ जाएगा आपका रावी रिवर। अगर लेंथ की बात आ जाए तो आप सीधे सीधे बोल सकते हैं 720 किलोमीटर इसकी लेंथ है, यानी इसकी लंबाई ये इतने दूरी तक विस्तारित नदी मानी जाती है। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग ब्यास रिवर पर बात करते हैं। अगर ब्यास रिवर की बात करते हैं तो ब्यास रिवर में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक बहुत सारे डैम भी हैं, एक बहुत महत्वपूर्ण डैम है, हम पहले उसको बताएँगे, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, पोंग डैम। कौन सा है? पोंग बाँध। अगर कभी एग्जाम में पूछा जाए पोंग बाँध किस नदी पर है तो आपका आंसर क्या होगा? यहाँ तक क्लियर होना चाहिए सारे लोगों को। आगे बढ़ते हैं। इट ओरिजिन्स, अगर इसकी ओरिजिन की बात करते हैं तो आप कह सकते हैं नियर ब्यास कुंड। कहां पर? नियर ब्यास कुंड, ब्यास कुंड के पास में, और ओरिजिन जो प्लेस है वो कह सकते हैं रोहतांग पास। क्या कह सकते हैं उसको? रोहतांग पास। अब ये नदी कहां से गुजरती है? It passes through Kullu valley. ये भी कुल्लू घाटी से गुजरते हुए धौलाधार रेंज को काटती हुई लारगी के पास एक प्लेस है लारगी। कौन सा प्लेस है? लारगी के पास में ये नदी होती हुई निर्माण करती है, एक वैली का, एक घाटी का निर्माण वहां पर करती है। तो आप सीधे सीधे कह सकते हैं इसका ओरिजिन पॉइंट क्या हो गया? रोहतांग पास। ब्यास कुंड के पास से ये नदी निकलती है रोहतांग पास से, और कुल्लू घाटी होते हुए धौलाधार श्रेणी को काटती हुई लारगी घाटी के घाटी का एक निर्माण करती है। अब अगर आपसे पूछा जाए यह पंजाब में तब प्रवेश करती है, और खासकर एक वहां पर हरिके बैराज, याद रखिए हरिके क्या है, एक जगह का नाम है, यहां पर एक बैराज भी है, समझ लीजिए। ये हरिके नामक स्थान पर सतलज नदी से मिलती है और इसी पर एक बैराज भी बनाया गया हुआ है। उस बैराज का नाम क्या है? हरिके बैराज। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
और आगे देखते हैं सतलुज रिवर के बारे में, यानी कि सतलज रिवर। सतलज एक ऐसी नदी है, कैसी है? आप सीधे सीधे कह सकते हैं कि पूर्ववर्ती नदी है। कैसी है? एक पूर्ववर्ती नदी है। अगर इसकी हम लोग ओरिजिन ओरिजिन की बात करेंगे तो सीधे सीधे कह सकते हैं तिब्बत में राकस लेक नियर मानसरोवर, ठीक है ना? आप सीधे सीधे कह सकते हैं it originates in Rakas lake near Mansarovar in Tibet. तो प्लेस क्या हो गया? तिब्बत। झील कौन सी हो गई? मानसरोवर। और वहाँ पर एक ताल है, उस ताल का नाम है, सीधे सीधे ताल है राकस, ठीक, लेक है मानसरोवर और प्लेस है तिब्बत। क्लियर है? तो ये तीनों पॉइंट आप लोगों को इस नदी के बारे में क्लियर होने चाहिए। फिर उसके बाद में अगर हम बात करते हैं कि इस नदी को राकस झील से निकलने के बाद में वहाँ पर इसको लैंगचेन खबाब भी कहा जाता है। तिब्बत में अगर हम बात करेंगे तो इसको क्या कहा जाता है? लैंगचेन खबाब। बिल्कुल ये आपका एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है। The Sutlej river is also known as, किस नाम से जानते हैं? सतुद्री। सतुद्री का मतलब क्या हुआ? Basically it is ancient name of Sutlej. हमने जब वैदिक एज हिस्ट्री में पढ़ाया था तो वहाँ पर एक टॉपिक था कि rivers and their ancient names, तो वहाँ पर हमने सतलज को बताया था कि सतलज का एंशिएंट नेम क्या है? सतुद्री है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग नेक्स्ट मूव करते हैं और नेक्स्ट सतलज के कुछ और पॉइंट्स हम लोग बात करते हैं। सतलज की अगर बात करेंगे तो ये 400 किलोमीटर, कितना? 400 किलोमीटर ये पैरेलल बहती है, ठीक है ना, समानांतर बहती हुई। और इंडिया में रोपड़ वैली, कहाँ पर? रोपड़ वैली के पास में प्रवेश करती है। तो एक प्लेस अगर कभी पूछा जाए कि रोपड़ किस नदी के किनारे है, तो आप सीधे सीधे कह सकते हैं सतलज नदी के किनारे है। पंजाब की एक बहुत प्रसिद्ध नदी है, बहुत सारे शहर भी इसके किनारे हैं, चाहे फिरोजपुर की बात करें, चाहे लुधियाना वगैरह, ये सारे शहर जो हैं पंजाब के किस नदी के किनारे स्थित आते हैं, यह सतलज नदी के किनारे का ही एरिया माना जाता है। रोपड़ घाटी के पास ये प्रवेश करती है और सिपकिला के मध्य में या पंजाब के मैदानी इलाकों में प्रवेश करती है। सिपकिला के बारे में हम बता चुके हैं, Shipki La is also a pass, एक दर्रा है सिपकिला। क्लियर है, यहाँ तक सारे लोगों को क्लियर हो जाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग सतलज की कुछ और पॉइंट्स के ऊपर बात करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं the Sutlej river is longest of the five rivers, यानी कि जो पंच नद की नदियाँ हैं, उसमें एक ऐसी है लॉन्गेस्ट रिवर है। क्लियर है यहाँ तक? That flows through the region of Punjab in northern India and Pakistan. यानी कि हम सीधे सीधे कह सकते हैं कि पाकिस्तान में जो पंजाब के क्षेत्र से बहने वाली पाँच नदियों में सबसे लंबी है और ये उत्तरी भारत और पाकिस्तान के पंजाब क्षेत्र में, ये एक बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, नॉर्दर्न इंडिया और पाकिस्तान के क्षेत्र में ये बहने वाली सबसे लंबी नदी मानी जाती है। क्लियर होना चाहिए यहाँ तक। अब it is a eastern most tributary of the Indus river, यानी कि इंडस रिवर की अगर ईस्टर्न मोस्ट ट्रिब्यूटरी की बात करेंगे तो सिंधु नदी की सबसे पूर्वी सहायक नदी, ये एक आपका महत्वपूर्ण पॉइंट बन सकता है। क्लियर होना चाहिए यहाँ तक कि सतलज के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। एक डैम की भी बात आएगी, अभी हम बात करेंगे उसके ऊपर। अब यहाँ पर सतलज के कुछ और पॉइंट्स के ऊपर बात करते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि there are several major hydro electric projects on Sutlej river, जैसे कौन कौन से, भाखड़ा नांगल बहुत फेमस है, इसको याद रखेंगे। भाखड़ा नांगल कई बार पूछा गया है, भाखड़ा नांगल डैम भी है ये, इसी सतलज रिवर पर ही बनाया गया है। दूसरा अगर हम बात करेंगे करचम वांगू, कौन सी है? करचम वांगू, ये भी आपका एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है। दोनों कैसे हैं? हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट हैं। एक और बहुत महत्वपूर्ण परियोजना भी है नाथपा झाकरी, मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन सी है? नाथपा झाकरी। ये सब किसके पार्ट माने गए हैं? सब के सब ये सतलज नदी पर ही स्थित हैं, सतलज नदी के भाग माने गए हैं। इतना तो मैं जरूर कहूँगा कि इनसे जितनी रिवर पढ़ाई है, इनसे आप लोग डैम के, लेक्स के और सिटीज के जरूर लोकेशन देख के जाइएगा। आप जब भी पढ़ें तो आपके सामने एटलस होना चाहिए। अगर एटलस रहेगा तो आप इजीली यहाँ पर चीजों को फाइंड आउट करते रहेंगे, लोकेशन देखते रहेंगे और आपको एकदम याद हो जाएगा, क्योंकि मैप का बहुत बड़ा रोल होता है जियोग्राफी में। मैं बार-बार कहता हूं कि जब भी लेक्चर आप हमारा देखिए तो मैप जरूर सामने रखिए। अगर आप मैप देखेंगे तो इजीली आप चीजों को वहां पर रिमाइंड कर पाएंगे और आपको मेमोराइज चीजें हो जाएंगी, क्योंकि जैसे ही क्वेश्चन आएगा आपका दिमाग सीधे कहां पर जाएगा, मैप में ही जाएगा। तो ये तो हमारी सतलज नदी के ऊपर हमने बात की। अब कुछ और सतलज नदी के हम पॉइंट देखते हैं। अगर इंडिया की बात करते हैं, the Sutlej river basin area in India is located in Himachal Pradesh.
कहां पर? Himachal Pradesh, Punjab, Jammu and Kashmir, Rajasthan and Haryana state. तो आप देख सकते हैं ये कितना एरिया कवर कर रही है। हिमाचल प्रदेश, पंजाब का भी है, जम्मू एंड कश्मीर का भी है, राजस्थान का भी है और हरियाणा, यानी कि इतने राज्यों में इसका जो बेसिन है वो कवर करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगर इसकी लेंथ की बात की जाएगी तो आप सीधा सीधे कह सकते हैं 1500 किलोमीटर इसकी लेंथ है। क्लियर है? अगर हम ये कहते हैं कि ये कहां पर मिलती है तो सीधे सीधे अभी हमने बताया था पंचनद में है। अगर हम बात करेंगे it confluence with Chenab to form the Panjnad river at Mithankot in Pakistan. कहां पर मिल रही है? मीठनकोट नामक स्थान पर। क्लियर होना चाहिए यहां तक। आगे यहां तक हम लोगों ने पढ़ लिया। अब आगे का जो सेक्शन है, यानी कि हमने यहां पर बात किया इंडस रिवर सिस्टम के बारे में। अब हम दूसरी जो बात करेंगे वो गंगा रिवर सिस्टम के बारे में बात करेंगे। ठीक, फिर उसके बाद में हम बात करेंगे ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम की। तो हमारा जो इसका रिवर का नेक्स्ट पार्ट है उसको भी हम लोग बिल्कुल बहुत जल्दी आप लोगों के लिए लाने वाले हैं और वो आपका रहेगा गंगा रिवर सिस्टम और ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम। तो आज के लिए इतना ही। तो इससे मैं फाइनली एक चीज जरूर कहूंगा कि एटलस से आप लोग सपोर्ट जरूर लें। अगर एटलस में आप लोग लोकेशन देखेंगे, चाहे वो पीर पंजाल की बात आई, चाहे धौलाधर की बात आई, चाहे जास्कर की बात आई, चाहे सिपकिला की बात आई, आपने जो इतनी रिवर्स पढ़ी हैं, डैम्स में आपने देखा नाथपा झाकरी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट देखा, आपने पोंग डैम देखा, अभी आपने बहुत सारे भाखरा नांगल डैम देखा, इतनी सारी चीजें हमने डिस्कस की, ये सारी की सारी एग्जाम ओरिएंटेड हैं। इनको एक बार एटलस के थ्रू मैपिंग के माध्यम से अगर आप एक वर्क बुक में इसको आप फिल कर लेते हैं तो मेरा ये आपसे बिल्कुल वादा है कि आपका कोई भी क्वेश्चन जियोग्राफी में गलत नहीं होगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you.